जौ के असरदार तोटके पहला तोटका अगर आपके आर्थिक स्तथी ठीक नहीं रहती या फिर आपके उपर कर्ज का बोज है तो ऐसे में रात को सोनी से पहले एक मुठी जौ लेकर लाल कपड़े में बांध लें फिर इसे बैठ के नीचे रख दे इसके बाद अगली सुबह इसे जौ को किसी गरीब या फिर पक्षियों के बीच माट दे ऐसा करने से कर्ज की समस्या से आपको जल्दी ही मुक्ती मिलेगी साथी घर में धन का आगमन होगा आपको बता दें कि शास्त्रों में जौ का दान करना सबसे उत्तम माना गया है क्योंकि जौ को सोने के समान शुद्ध माना जाता है मान्यता है कि जिस भी व्यक्ति को पैसों की किल्लत का सामना करना पड़ता है उसे किसी जरुरत मंद व्यक्ति को जो का दान अवश्य करना चाहिए ऐसा करने से धन में वृति होती है और घर में कभी किसी चीज की कमी नहीं रहती है तो वहीं कहते हैं कि घर में जब भी कोई भी मांगलिक कार्य हो तब कलश या मूर्ति के नीचे जो के कुछ दाने डालने से घर में धनकी देवी मालक्ष्मी का आग्मन होता है इसी के साथ रोजाना भगवान विश्नु को जो अरपित करने से घर में सुख सम्रधी बनी रहती है इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद